जय हिंद दोस्तों, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, जय श्री महाकाल। सभी बच्चों का पुनः स्वागत है दोस्तों। A very good morning Roshni, Apoorv, Rudra, Roshan, Richa, good morning, good morning, good morning. आप सभी बच्चों का क्लास में स्वागत है दोस्तों। और आज की इस क्लास में हमारी ये विविध के तहत सत्रहवीं क्लास है ऑफिसर सीरीज में, और रोज हम आप बच्चों के लिए जो है चुनिंदा प्रश्न विभिन्न टॉपिक से लेकर आते हैं, और उनमें से अनेक प्रश्न ऐसे होते हैं बच्चों जो पिछले एग्जाम्स में पूछे भी गए हैं। ठीक है, तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण सीरीज है आपके MPPSC के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से दोस्तों। और ये हमारा टेलीग्राम चैनल है TheWiNNERSInstitute ऑफिशियल, खासकर उन बच्चों के लिए जिन्होंने अभी तक इसको ज्वाइन, अ, डाउनलोड नहीं किया है, जरूर करें। ठीक है, और ये हमारा व्हाट्सएप चैनल है, ये हमारा व्हाट्सएप चैनल है, इसके माध्यम से भी आप हमसे जुड़ सकते हैं बच्चे। Clear? Good morning, good morning. और ये रोज की तरह आज की हमारी क्लास का शेड्यूल है। क्लियर है सभी बच्चों को? चलिए, आ, सावन जी बिल्कुल हम सी सेट की क्लास भी कोशिश करेंगे जल्दी ही शुरू हो। ठीक है, बिल्कुल आपका मैसेज हम मैनेजमेंट तक पहुंचा देंगे, जल्दी ही शुरू होगी बच्चे। गुड मॉर्निंग, तो हम क्लास शुरू करते हैं। ठीक है, चलिए चलिए दोस्तों, ठीक है, तो हम क्लास को शुरू करते हैं। आ, ये है हमारी आज की क्लास का शानदार क्लास का ये पहला प्रश्न। क्वेश्चन नंबर वन है, टंट्या भील को फांसी कहां पर दी गई थी? जबलपुर, अ, खरगोन, बड़वानी, जबलपुर या फिर खंडवा? बताइए दोस्तों। क्या बात, बहुत बढ़िया। सावन, कालू, सभी बच्चों ने बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर दिया है दोस्तों। जबलपुर में फांसी दी गई थी टंट्या भील। टंट्या भील क्या कहा जाता है? भारत का रॉबिन हुड कहा जाता है इनको, रॉबिन हुड। दोस्तों ये भील समुदाय से थे दोस्तों टंट्या भील, और इसका, इनका, माफ कीजिएगा, इनका जो, अ, वास्तविक नाम मिलता है तांतिया भील, कहीं कहीं टुंडा भील भी इनका नाम मिलता है। और इनका जो जन्म है वो 1842 में, 1842 में निमाड़ के विरी गांव में हुआ था। और दोस्तों इतने महान व्यक्ति थे, इनका will power इतना स्ट्रांग था। अठारह सौ सत्तावन, के विद्रोह में इन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ बगावत की थी दोस्तों। मात्र देखिएगा कितना, पंद्रह वर्ष की उम्र में, मतलब अंग्रेजों के प्रति इतना गुस्सा था कि इन्होंने भील समुदाय को एकजुट करके निमाड़ क्षेत्र में अंग्रेजों के खिलाफ जो है विद्रोह का बिगुल फूका हुआ था दोस्तों। और इसी आरोप में इन्हें जो है वो चार दिसंबर, चार दिसंबर 1889 को इन्हें जबलपुर में फांसी दी गई थी। जबलपुर में इन्हें फांसी दी गई थी। तो दोस्तों एक बात ये भी फैक्ट है कि 1800 अंग्रेजों की नजर में जो विद्रोही थे इस बगावत के दौरान, उसमें सबसे अंत में पकड़े जाने वाले विद्रोही नेता, विद्रोही कौन थे? वो टंट्या भील ही रहे हैं। इन्हें भी अच्छा पकड़ा भी कैसे गया था आ, कि इन, ये अपनी बहन से राखी बंधवाने गए हुए थे, तब इन्हीं के किसी अपने ने जो है वो जो है अंग्रेजों के अंग्रेजों से मिलकर इन्हें पकड़वाने में अपनी भूमिका निभाई थी। और बाद में 4 दिसंबर अठारह सौ नवासी, 1889 जबलपुर में इन्हें फांसी दे दी गई थी। टंट्या भील भारत का रॉबिनहुड कहा जाता है। ये अंग्रेजों के खजानों को लूटा करते थे, उनके घरों पर हमला करके जो है सामान लूट लिया करते थे और वो पैसा जो है वो गरीबों में, असहायों में, जरूरतमंदों में बांट दिया करते थे दोस्तों। यही इसलिए इन्हें क्या कहा जाता था? भारत का रॉबिनहुड कहा जाता है और जननायक भी इन्हें कहा जाता है। क्या कहा जाता है? जननायक भी कहा जाता है दोस्तों। इतनी महान हस्ती ये रहे हैं और इन्हें ही सम्मान देते हुए सरकार ने कई महत्वपूर्ण जो है उपलब्धियां हासिल की हैं। एक तो इनके नाम पर पुरस्कार भी सरकार ने, मध्य प्रदेश सरकार ने स्थापित किया है, ठीक है, आपको पता होगा। साथ ही जो पाताल पानी रेलवे स्टेशन रहा है महू इंदौर में, <clears throat> पाताल पानी रेलवे स्टेशन, उसका नाम अब जो है वो बदलकर कर दिया गया है क्या? टंट्या भील रेलवे स्टेशन कर दिया गया है दोस्तों। और इंदौर में एक चौराहे का नाम भी इनके नाम पर किया गया है दोस्तों। क्लियर है? तो ध्यान रखिएगा कि टंट्या भील का नाम मध्य प्रदेश के क्रांतिकारियों में अव्वल अग्रणी क्रांतिकारियों में इनका नाम गिना जाता है। कहां पर? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में इन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। क्लियर है दोस्तों? बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही कहा रोशन। हाँ, कालू भंवरकुआ चौराहा इंदौर में है और इसी भंवरकुआ चौराहे का नाम बदलकर जो है वो जननायक टंट्या भील के नाम पर किया गया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है, निमाड़ का रॉबिनहुड किसे कहा जाता है? अभी हमने चर्चा की है भारत का रॉबिनहुड, यहां पे प्रश्न पूछा गया है निमाड़ क्षेत्र का रॉबिनहुड। मध्य प्रदेश के दक्षिण में जो बुरहानपुर, खंडवा, खरगोन, बड़वानी वाला क्षेत्र है, प्राचीन काल में मतलब आ, जो मध्य काल में उसे आ, खान देश कहा जाता था, वर्तमान में वही निमाड़ है दोस्तों। बताइए किसे कहा जाता है? ये सामने ऑप्शन है, खाजिया नायक, भीमा नायक, ठक्कर मामा या ठक्कर मामा या इनमें से कोई भी नहीं। चलिए दोस्तों जल्दी से बताएंगे दोस्तों। बहुत बढ़िया दोस्तों, यहां पर प्रश्न का आंसर होगा भीमा नायक। भीमा नायक दोस्तों ये भी निमाड़ के रॉबिनहुड कहे जाते हैं दोस्तों। सबसे महत्वपूर्ण बात तो मैं आपको बता दूं, इन्होंने भी जो है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में इन्होंने भी भाग लिया था। कहां पर? बड़वानी वाले क्षेत्र में। बड़वानी का जो सेंधवा वाला क्षेत्र है, यहां पर इन्होंने भीलों को भीलों को एकजुट किया था, भील समुदाय को एकजुट करने का काम इन्होंने किया था दोस्तों। आ, इनका जो जन्म है, इनका जन्म 1840 में हुआ था पंचमुहाली गांव में। पंचमुहाली ये कहां पर पड़ता है? ये पश्चिमी निमाड़ में है ये क्षेत्र, यहां पर इनका जन्म हुआ था। अच्छा, आ, ऐसा भी कहा जाता है कि अंग्रेजों ने इन्हें एक बार क्या किया था, एक हत्या के आ, मामले में पकड़कर जो है जेल में बंद कर दिया था। तो ये कुछ समय तक जेल में ही रहे, लेकिन जेल में इनके अच्छे आचरण के चलते इन्हें रिहा कर दिया गया था और इन्होंने अंग्रेजों की नौकरी भी की थी। अंग्रेजों ने रिहा किया था और अपनी सेना में भी शामिल कर लिया था। तो उन्नीस सौ छप्पन संतावन के आसपास ये ब्रिटिश सेना में शामिल रहे हैं, लेकिन बाद में इन्होंने अठारह सौ सत्तावन के दौरान ही ये नौकरी छोड़ दी थी और अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में इन्होंने फिर भाग लिया था दोस्तों, भाग लिया था। और अंग्रेजों ने फिर बाद में इन्हें गिरफ्तार करके इन्हें गिरफ्तार किया था और कहां भेज दिया? अंडमान निकोबार भेज दिया था। काला पानी की सजा दी गई थी इन्हें, काला पानी की सजा इन्हें दी गई थी और कहां भेज दिया गया था? अंडमान निकोबार इन्हें भेज दिया गया था। जो सेल्यूलर जेल है ना, सेल्यूलर जेल, वहां पर इन्हें भेज दिया गया था और वहीं पर 1876 में इनकी मृत्यु हो गई थी। जेल में ही 1876 में इनकी मृत्यु हो गई थी। तो भीमा नायक <coughs> मध्य प्रदेश के क्रांतिकारियों में इनका भी अग्रणी नाम है दोस्तों, तो इन्हें ही निमाड़ का रॉबिनहुड कहा जाता है। ये भी इस क्षेत्र में ऐसा ही काम किया करते थे क्योंकि देशभक्त थे, राष्ट्रभक्त थे, है ना, समाज से जुड़े हुए लोग थे और इन्होंने भी गरीबों के लिए, गरीबों को लूटा हुआ धन बांट दिया करते थे, गरीबों में बांट दिया करते थे, इसलिए इनको निमाड़ का रॉबिनहुड कहा जाता है। कहीं कहीं इन्हें आदिवासियों का भी रॉबिनहुड कहीं लिखा मिलता है दोस्तों। ठीक है, क्लियर है दोस्तों?
हाँ चलिए, आपस में बिल्कुल बात ना करें, केवल आप एग्जाम पर ही, क्वेश्चन पर ही फोकस करें सभी बच्चे, है ना। आपको बहुत मजा आएगा और बहुत जानकारी मिलेगी। आप ये मान के चलिए कि आपकी वैसी ही क्लास चल रही है जैसे आप ऑफलाइन पढ़ते हैं। Question number third, Asgari Bai संबंधित थी। असगरी बाई संबंधित थी, किससे संबंधित थी आपको बताना, किस विधा से संबंधित थी? चित्रकारी से, गुड़िया कला से, ध्रुपद गायन से या फिर समाज सेवा से? बताइए। बिल्कुल सही है दोस्तों, इस प्रश्न का आंसर है सी, ध्रुपद गायन से ये संबंधित हैं। ध्रुपद गायन से ये संबंधित है दोस्तों। और इनका जो जन्म है ये बिजावर, बिजावर रियासत से ये संबंधित रही है, जो कि है ना बिजावर रियासत से संबंधित रही है, ठीक है ना। और इनका जो जन्म है वो इसी बिजावर रियासत में हुई थी। और ये ध्रुपद गायन का एक बड़ा नाम माना जाता है, ध्रुपद गायिका ये रही है। कौन? असगरी बाई। और इसलिए इन्हें जो है, इन्हें, इन्हें जो है 1985 में, 1985 में तानसेन सम्मान दिया गया था, तानसेन पुरस्कार इन्हें दिया गया था। और 1990 में इन्हें, इन्हें पद्मश्री अवार्ड भी दिया गया था दोस्तों। तो असगरी बाई जो कि अब इस दुनिया में नहीं है, लेकिन मध्य प्रदेश में गायकी के क्षेत्र में अव्वल दर्जे का नाम, श्रेणी, अव्वल श्रेणी में इनका नाम लिया जाता है असगरी बाई का, जो कि ध्रुपद गायन से संबंधित रही हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन ये देखिएगा सामने। पहले विक्रम महल कहां पर स्थित है? विक्रम महल ग्वालियर, जबलपुर, उज्जैन या फिर रीवा? बताइएगा दोस्तों। यहां पर ये 1996 है, है ना, नहीं 90 ही है, ठीक है। विक्रम महल कहां पर स्थित है? ग्वालियर, जबलपुर, उज्जैन या फिर रीवा? अधिकतर बच्चे आ, उज्जैन ही बता रहे हैं, बट दोस्तों इस प्रश्न का आंसर है ग्वालियर। इस प्रश्न का आंसर है ग्वालियर, ठीक है। विक्रम महल दोस्तों ये ग्वालियर के जो तोमर शासक रहे हैं, तोमर शासक मानसिंह तोमर, मानसिंह तोमर के शासन काल में बनाया गया था, शासन काल में बनाया गया था। किसके लिए? इनके जो पुत्र, इनके जो पुत्र रहे हैं विक्रमादित्य के सम्मान में, विक्रमादित्य के सम्मान में ये विक्रम महल ये ग्वालियर के किले के अंतर्गत ही है, ये ग्वालियर किले के अंतर्गत ही है, ग्वालियर किले के अंदर ही ये दिखाई देता है दोस्तों। तो आप जैसा कि सभी पता होगा ग्वालियर का किला, ग्वालियर किला एक बहुत बड़ी संरचना, बहुत बड़ी इमारत, इमारत भी नहीं कहेंगे, पूरी की पूरी एक टाउनशिप है। उस किले के अंदर आपको चार से पाँच महल मिलेंगे और पाँच छह मंदिर दिखाई देते हैं। मान महलों में अगर आप देखेंगे तो एक गुजरी महल भी यहीं पर आपको दिखाई देता है, एक विक्रम महल भी छोटा सा इसी के अंदर बना हुआ है, जो कि तोमर शासक मानसिंह के शासनकाल में बनाया गया था। मानसिंह के जो पुत्र है विक्रमादित्य, उनके सम्मान में ये बनाया गया था दोस्तों, ठीक है। हाँ, और ये बात बिल्कुल सही है कि जो ग्वालियर का जो किला है ये इन्होंने नहीं बनवाया था, ये बनवाया था सूरज सेन ने बनवाया था। किन्होंने? सूरज सेन ने बनवाया था 525 ईस्वी में राजा सूरज सिंह ने बनवाया था। जिब्राल्टर ऑफ इंडिया के नाम से इन्हें जाना जाता है, इसको जाना जाता है। जबकि जबलपुर में आपको क्या दिखाई देगा? मदन महल किला, मदन महल किला ये जबलपुर में आपको दिखाई देता है। रीवा में आप देखेंगे तो यहां पर आपको गोविंदगढ़ का किला, गोविंदगढ़ का किला यहां पर दिखाई देता है आपको दोस्तों। क्लियर है? और उज्जैन जो है ये गुप्तों की राजधानी रही है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव, महान साहित्यकार विष्णुदास एवं रैधु, है ना, विष्णुदास और रैधु ये किसके दरबार में रहे हैं? बताइए दोस्तों। मानसिंह, विक्रमादित्य, डुगरेंद्र सिंह या इनमें से कोई भी नहीं? क्या बात है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया दोस्तों। इस प्रश्न का आंसर है सी, डुगरेंद्र सिंह। डुगरेंद्र सिंह दोस्तों ये तोमर वंश के शासक रहे हैं, तोमर वंश के शासक रहे हैं। कहां पर? ग्वालियर पे तोमर वंश के शासक रहे हैं दोस्तों। और इन्हीं के शासनकाल में जो है महान साहित्यकार विष्णुदास और रैधु जैसे महान साहित्यकार रहा करते थे। जबकि मानसिंह तोमर ये तो खुद एक महान संगीतकार रहे हैं, है ना। इन्होंने संगीत ग्रंथ मान कौतूहल की रचना की थी, संगीत ग्रंथ मान कौतूहल की रचना इन्होंने स्वयं भी की थी। मतलब तोमर शासकों में अगर सबसे बड़ा नाम, अग्रणी नाम आता है तो मानसिंह तोमर का आता है। मानसिंह तोमर एक अच्छे योद्धा, एक अच्छे प्रशासक होने के साथ साथ जो है वो साहित्य और संगीत के संरक्षक भी माने जाते हैं दोस्तों। और इन्हीं के पुत्र थे विक्रमादित्य। विक्रमादित्य इन्होंने क्या किया था कि 1526 का जो पानीपत का पहला युद्ध हुआ था, उस युद्ध में इन्होंने इब्राहिम लोदी की ओर से युद्ध में भाग लिया था और इसी युद्ध में इनकी मृत्यु हो गई थी, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन। सर्वोच्च न्यायालय के पूर्व मुख्य न्यायाधीश जिनका संबंध मध्य प्रदेश के सतना जिले से है। चलिए बताएगा दोस्तों जल्दी से। सर्वोच्च न्यायालय के पूर्व मुख्य न्यायाधीश जिनका संबंध मध्य प्रदेश के सतना जिले से रहा है, justice M P Shastri, justice Meherchand Maha, Meherchand Mahajan, justice B K Mukherjee या जस्टिस जे एस वर्मा। चलिए जल्दी से बताएँगे दोस्तों। जस्टिस जे एस वर्मा दोस्तों इस प्रश्न का आंसर डी है, है ना। जस्टिस जे एस वर्मा ये मध्य प्रदेश, ये मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के भी चीफ जस्टिस रहे हैं पहले। ये मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के भी चीफ जस्टिस रहे हैं और फिर बाद में ये सुप्रीम कोर्ट के सीजेआई बने थे, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बने थे दोस्तों। इनका संबंध मध्य प्रदेश के सतना जिले से है और 1933 में इनका जन्म हुआ था। कहां पर? सतना जिले में। और इनकी जो मृत्यु हुई थी, इनकी जो मृत्यु हुई थी दोस्तों 2013-14 में इनकी मृत्यु हो गई थी और फिर मरणोपरांत इन्हें पद्मश्री अवार्ड भी दिया गया था दोस्तों। और एक बात बता दूं, जब निर्भया, निर्भया कांड घटना घटी थी, आप सभी को याद होगा दिल्ली में 2011-12 की, 2012 की ये घटना आप सभी ने उसके बारे में सुना भी होगा। तब वो जो निर्भया घटना हुई थी उस मामले में कानून में परिवर्तन करने के लिए केंद्र सरकार द्वारा एक समिति का गठन किया गया था जिसके अध्यक्ष जे एस वर्मा ही रहे हैं। वो जो नाबालिग जो रहे हैं, नाबालिग अपराधियों की आयु में परिवर्तन करने को लेकर जो है समिति गठित की गई थी, उसके अध्यक्ष जे एस वर्मा ही रहे हैं। और उसी के बाद दोस्तों समिति का गठन किया था, उन्होंने अपनी रिपोर्ट भी दे दी थी और उसी के एक दो साल बाद फिर इनका निधन भी हो गया था। तो जस्टिस जे एस वर्मा इस प्रश्न का आंसर होगा दोस्तों, ठीक है, ठीक है। चलिए, अरे क्यों नहीं भाई, मरणोपरांत अवार्ड देने का क्या मतलब है भाई? व्यक्ति ने जो काम किए हैं उसकी प्रशंसा तो होनी चाहिए ना। और अगर लाखों करोड़ों लोगों में से उस व्यक्ति ने इतने काम किए हैं तो मर क्या फर्क पड़ता है कि अगर उनकी डेथ होगी उनके बाद उनके परिजनों को सम्मान दिया जा रहा है। कितना बड़ा नाम है, लाखों करोड़ों लोगों में से ये पुरस्कार किसी एक को दिया जाता है, कितना बड़ा सम्मान है दोस्तों। तो काम के लिए है ना, यहां पर यह मैटर नहीं करता, काम व्यक्ति का काम से नाम होना चाहिए। आपने काम कैसा किया उस काम की प्रशंसा होनी चाहिए, उसके लिए रिवॉर्ड दिया जाता है, ठीक है। चलिए, देवगांव की संधि किनके मध्य हुई थी? देवगांव की संधि किनके मध्य हुई थी आपको बताना है। ए भोंसले एवं अंग्रेजों के मध्य, रॉबर्ट क्लाइव और बादशाह शाह आलम द्वितीय के मध्य, अवध के नवाब शुजाउद्दौला और ईस्ट इंडिया कंपनी के मध्य, राजा चैत सिंह और ईस्ट इंडिया कंपनी के मध्य। चलिए जल्दी से बताएँगे दोस्तों।
बताइए दोस्तों जल्दी से। देवगांव की संधि। दोस्तों पहली तो बात तो बता दूं, इस प्रश्न का आंसर है भोसले और ब्रिटिश कंपनी के मध्य ये संधि हुई थी। कब हुई थी? 1803 में हुई थी। कब हुई थी? 1803 में हुई थी। ये जो भोसले हैं, ये भोसले कहां पे? नागपुर है ना, ये नागपुर में भोसलों का शासन, भोसले का शासन रहा है। तो जो भोसले वंश के शासक रहे हैं और अंग्रेजी कंपनी के मध्य 1803 में ये संधि हुई थी। आ, जो द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध हुआ था, द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध हुआ था, कब हुआ था? 1803 से लेके 1805 तक। 1805 तक यह युद्ध हुआ था और इस युद्ध में तमाम मराठा सरदारों ने भाग लिया था। अंग्रेजों ने एक एक करके सभी प्रमुख मराठा शासकों को पराजित किया था। 1803 में उन्होंने भोसले को पराजित किया और भोसले के साथ फिर उन्होंने देवगांव की संधि की थी। और इस संधि के तहत अंग्रेजों को क्या प्राप्त हुआ था? जो कटक है वाला जो क्षेत्र है, जो बालासोर वाला जो क्षेत्र है, ये वाला जो क्षेत्र है, ये ये अंग्रेजों को प्राप्त हुआ था। मतलब ये जो क्षेत्र है ये भोसले के कब्जे में थे और इस संधि के तहत उन्हें ये क्षेत्र अंग्रेजों को देना पड़े थे दोस्तों, देवगांव की संधि। इसके बाद हम देखते हैं कि फिर 1800 उसके बाद अंग्रेजों ने क्या किया था कि सिंधियाओं को भी पराजित किया था, सिंधियाओं को भी पराजित किया था, दौलत राव सिंधिया को, और उनके साथ उन्होंने सुरजी अर्जन गांव की संधि की थी। और इसके बाद 1805 में अंग्रेजों ने होलकर शासक यशवंत राव होलकर प्रथम के साथ राजपुर घाट की संधि की थी, बट वो शांति संधि थी, वो सहायक संधि नहीं थी। यशवंत राव होलकर एकमात्र शासक भारत के जिनके साथ अंग्रेजों ने शांति संधि की थी, सहायक संधि नहीं की थी उन्होंने, ठीक है, ये ध्यान रखना। ये द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध के दौरान ही अंग्रेज जो है मराठों का एक तरीके से कहेंगे तो जो आन बान शान है वो कहीं ना कहीं वो कम होने लगा था, क्योंकि वो बेसिन की संधि जो पेशवा ने की थी अंग्रेजों के साथ 1802 में, बाजीराव द्वितीय ने, यहीं से जो है अंग्रेजों को पेशवाओं की राजनीति में महत्वपूर्ण ढंग से हस्तक्षेप करने का मौका मिल गया था दोस्तों, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, देवगांव की संधि जो है वो भोसले और अंग्रेजों के मध्य हुए था। चलिए, मशहूर चित्रकार जनगण सिंह श्याम किस जनजाति समुदाय से संबंधित थे? चलिए जल्दी से बताएंगे दोस्तों। जनगण सिंह श्याम किस जनजाति समुदाय से संबंधित थे? आ, कौरवा, प्रधान, सहरिया या फिर बैगा?
बताएँगे दोस्तों? नहीं दोस्तों, ये प्रधान, प्रधान जनजाति समुदाय से थे। ये प्रधान जो है ये गोंड की ही, गोंड समुदाय की ही एक उपजाति मानी जाती है या शाखा मानी जाती है दोस्तों। इसी से संबंधित रहे हैं जनगण सिंह श्याम। और ये गोंड चित्रकला, गोंड चित्रकला के सर्वश्रेष्ठ कलाकार रहे हैं। सबसे पहली बात तो मैं आपको यह बता दूँ, सर्वश्रेष्ठ कलाकार रहे हैं। और इनका जो जन्म है वो पतंगगढ़, पतंगगढ़ डिंडोरी में इनका जन्म हुआ था। गौड़ी चित्रकला से संबंधित थे, गौड़ों की उपशाखा प्रधान समुदाय से ये बिलोंग करते थे दोस्तों। आपको पता होगा कि मध्य प्रदेश का जो विधानसभा भवन है, सबसे महत्वपूर्ण बात, मध्य प्रदेश विधानसभा भवन की दीवारों पर जो चित्रकारी की गई है वो चित्र इन्होंने ही बनाए हैं दोस्तों। किन्होंने? जनगण सिंह श्याम ने ही वो चित्र बनाए हुए हैं। मध्य प्रदेश विधानसभा भवन जो कि, अ, इंदिरा गांधी भवन के नाम से बनाया गया था 1996 में, उस विधान भवन पर जो है इन्होंने ही चित्रकारी की है दोस्तों। और इनकी मृत्यु कहाँ हुई थी, सबसे पहली बात मैं आपको बता दूँ, ये जापान में इनकी मृत्यु हुई थी दोस्तों, है ना। जापान में मिथिला म्यूजियम वहाँ पे बन रहा था, मिथिला म्यूजियम में चित्रकारी के लिए वहाँ पे गए हुए थे और इसी दौरान अपने होटल में ये जो है संदिग्ध अवस्था में मृत पाए गए थे। ठीक है, तो इनकी मृत्यु कहाँ पर हुई थी? जापान में हुई थी दोस्तों। तो जनगण सिंह श्याम ये, अ, जनजाति समुदाय में एक बहुत बड़ा नाम हुआ करता है दोस्तों। आज भी अपनी कलाकारिता के लिए जाने जाते हैं, ये गौड़ी चित्रकला के सर्वश्रेष्ठ कलाकार माने जाते हैं। और यहाँ पर ये थोड़ा सा आप ध्यान रखिएगा, मध्य प्रदेश वर्धमान जो विधानसभा भवन है उसकी दीवारों पर जो चित्रकारिता की है वो इन्होंने ही की थी दोस्तों। और हाँ, इनकी जो सर्वश्रेष्ठ रचना है, इन्होंने कई चित्र बनाए थे, इनकी जो सर्वश्रेष्ठ जो रचना है वो है उल्लू नाम से। किस नाम से है? उल्लू नाम की जो चित्रकारिता इन्होंने की थी वो स-, इनकी सर्वश्रेष्ठ कृति मानी जाती है। भारत भवन जो कि भोपाल में है, वहाँ पर भी जो है वो इनके जो कई ऐसी कृतियों को, आ, प्रदर्शित किया गया था दोस्तों। ठीक है, चलिए चलिए वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर 9, राजा नरेश चंद्र सिंह मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे थे, कब रहे थे आपको यह बताना है, ठीक है ना। 1969, 2001, 1995 या 1989 में। चलिए जल्दी बताएँगे दोस्तों। राजा नरेश चंद्र, बताइए ना, राजा नरेश चंद्र सिंह जी के बारे में।
दोस्तों इस प्रश्न का आंसर है ए, 1969 में ये मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री बने थे। हम देखते हैं 13 मार्च से लेकर मात्र 13 दिन के लिए रहे हैं, 25 मार्च, 13 मार्च से लेकर 25 मार्च 1969 तक ये मध्य प्रदेश के सीएम रहे हैं। मध्य प्रदेश के सीएम ये रहे हैं मात्र 13 दिन के लिए, 13 दिन के लिए ये मुख्यमंत्री रहे हैं। और ये मध्य प्रदेश के प्रथम, मध्य प्रदेश के अभी कहेंगे तो प्रथम या अभी कहेंगे तो एकमात्र आदिवासी समुदाय से मुख्यमंत्री बने हैं, है ना। राजा नरेश चंद्र जो है ये रायगढ़ रियासत से रहे हैं दोस्तों। रायगढ़ रियासत, रायगढ़ रियासत कहां है वर्तमान में? वर्तमान में कहां पर है? छत्तीसगढ़ में है। लेकिन जब ये मुख्यमंत्री बने थे ना तो उस समय तो ये मध्य प्रदेश में ही था। क्लियर है बच्चे? हाँ, प्रथम आदिवासी मुख्यमंत्री राजा नरेश चंद्र सिंह 1969 में ये बने थे और 1955 में ये मध्य प्रदेश के आदिम जाति कल्याण मंत्री भी बने थे और सबसे लंबे समय तक ये जो है उस पद पर रहे हैं, मध्य प्रदेश के आदिम जाति कल्याण मंत्री के पद पर 1955-56 से लेकर उन्नीस सौ उनहत्तर तक लगातार उस पद पर ये रहे हैं। उसके बाद ये मुख्यमंत्री बने थे, लेकिन मात्र 13 दिन का ही कार्यकाल इनका यहां पर दिखाई देता है। चलिए नेक्स्ट, शहीद उदय चंद संबंधित थे कहां से? मतलब मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र से, किस जिले से? मंडला से, रीवा से, बालाघाट से या फिर ग्वालियर से? चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 10 का आंसर देंगे जल्दी से। बहुत सही दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 10 का आंसर है ए, मंडला से। शहीद उदयचंद जैन जो है ये 1942, 1942 के जो भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान ये शहीद हुए थे। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जब ये वहां पर लीड, लीड कर रहे थे एक जुलूस को, उसी दौरान जो है वो पुलिस की गोलीबारी में इनकी मृत्यु हो गई थी। तो इनका नाम जो है, जो है वो मंडला से जोड़ा जाता है दोस्तों। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, मध्य प्रदेश का राजकीय लोक नृत्य कौन सा है? राजकीय लोक नृत्य कौन सा है? भरतनाट्यम है, राई है, मोहिनीअट्टम है या इनमें से कोई भी नहीं? चलिए जल्दी से बताएंगे दोस्तों।
बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर 11 का आंसर है राई। मध्य प्रदेश का राजकीय नृत्य भी कहते हैं, मध्य प्रदेश का प्रतिनिधि नृत्य भी है दोस्तों। और ये कहां पर प्रचलित है मुख्य रूप से? ये बुंदेलखंड का है। कहां का है ये? ये बुंदेलखंड में प्रचलित है। बुंदेलखंड में मूल रूप से प्रचलित है, लेकिन मैं आपको बता दूं बघेलखंड, बुंदेलखंड के जो क्षेत्र बघेलखंड से लगे हुए हैं, तो बघेलखंड वाले क्षेत्र में भी ये प्रचलित है। लेकिन आंसर क्या देंगे आपको? ये मूल रूप से बुंदेलखंड क्षेत्र का है। और इसी नृत्य के बीच में जो है एक नाट्य का भी आयोजन होता है, स्वांग। स्वांग का आयोजन जो है वो इसी नृत्य के बीच में होता है, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे। हाँ, मूल रूप से बुंदेलखंड ही है, ये ध्यान रखना। चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 12, सुमेलित करना है हमारे को, ये बताना है कि जिलों के नाम दिए हैं और इन किन नदियों के किनारे ये बसे हुए हैं ये बताना है। बालाघाट, ओरछा, शिवपुरी, पचमढ़ी, बेनगंगा, बेतवा, सिंध और तवा। तो बिल्कुल सही है दोस्तों, बालाघाट जो है वो बैनगंगा नदी के किनारे ही है, ये सही पता है। ओरछा जो कि निवाड़ी जिले में है, बुंदेलों का बुंदेलों की राजधानी रही है, बेतवा नदी किनारे है। शिवपुरी सिंध नदी है और पचमढ़ी जो है वो तवा नदी के किनारे ही बसा हुआ, तवा नदी का उद्गम ही यहां पर होता है दोस्तों। तो ए का वन, बी का टू, सी का थ्री है, डी का फोर है, तो आंसर इसका होगा डी ऑप्शन जो है इसका सही होगा दोस्तों, ठीक है, one two three four. Next, Gandhi Sagar बांध का निर्माण किस नदी पर हुआ है? गांधी सागर बांध का निर्माण किस नदी पर हुआ है? चंबल या फिर नर्मदा या फिर बेतवा या फिर सोन? ये तो बिल्कुल सही है दोस्तों, चंबल नदी पर बना हुआ है गांधी सागर बांध। कहां पर? मंदसौर जिले में। सबसे पहली बात तो मंदसौर जिले में दोस्तों, जो चंबल नदी घाटी परियोजना है ये मध्य प्रदेश की पहली नदी घाटी परियोजना है। इस परियोजना के तहत तीन बड़े बांध और एक छोटा सा बांध और बना हुआ है जो कि राजस्थान में है, कोटा बैराज जिसको कहा जाता है। तीन बड़े बांध हैं, एक गांधी सागर बांध है, एक आपका राणा प्रताप सागर बांध है, एक जवाहर सागर बांध है। जिनमें से तीनों में से जो पहला बांध है वो गांधी सागर बांध है। इसका जो निर्माण है, इसका निर्माण प्रारंभ हुआ था 1953-54 में प्रारंभ हुआ था और इसने कार्य प्रारंभ हुआ था कब? कार्य करना शुरू कर दिया था 1960 में, ठीक है। और तत्कालीन प्रधानमंत्री नेहरू जी ने, नेहरू जी ने क्या कहा था इसको? आधुनिक भारत, का तीर्थ कहा था इस डैम के उद्घाटन के दौरान। आधुनिक भारत का तीर्थ कहा था किसको? गांधी सागर बाँध दोस्तों चंबल नदी पर मंदसौर में बना हुआ है दोस्तों। जबकि नर्मदा नदी पर ऐसा ही एक मिलता जुलता और एक नाम मिलता है आपको, वो इंदिरा सागर बाँध है। कौन सा है वो? इंदिरा सागर बाँध है वो। ये कहाँ पर है? ये आपको खंडवा में दिखाई देता है। कहाँ पर? ये खंडवा में दिखाई देता है नर्मदा नदी पर। नर्मदा नदी पर इंदिरा सागर बाँध है, ओंकारेश्वर बाँध है, महेश्वर बाँध है, अवंतीबाई सागर परियोजना है और सरदार सरोवर परियोजना इसके अंतर्गत बनी हुई है। नर्मदा नदी घाटी परियोजना मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना है। चंबल नदी घाटी परियोजना मध्य प्रदेश की प्रथम नदी घाटी परियोजना दिखाई देती है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये हमारा दिवाली धमाका ऑफर, जैसे कल भी मैंने आपको बताया था, पाँच से लेकर नौ नवंबर तक आप जो ऑफलाइन ऑनलाइन बैच है विनर्स के, उस पर आप इस छूट का फायदा उठा सकते हैं। और ये जानकारी है कौन-कौन से बैच हैं और उनके ये पूरी फीस का शेड्यूल यहाँ पर दिया हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नर्मदा घाटी परियोजना से किस राज्य को लाभ, लाभ नहीं होता है या नहीं होगा? नर्मदा नदी घाटी परियोजना छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र या फिर गुजरात? बिल्कुल सही दोस्तों, ए इस प्रश्न का आंसर है ए, यस, छत्तीसगढ़ को। दोस्तों क्योंकि ये जो तीन राज्य हैं ये नर्मदा नदी घाटी परियोजना से लाभ उठाते हैं। मैंने जैसा कि अभी आपको बताया था, जो नर्मदा घाटी परियोजना है, है ना, ये मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी, सबसे बड़ी परियोजना है। इसके तहत क्या है कि नर्मदा प्लस उसकी जो 41 सहायक नदियाँ हैं, इन पर जो है लगभग 29 बड़े बाँध बनाए जाने का प्रस्ताव है, लगभग 135 मध्यम बाँध बनाए जाने का प्रावधान है और लगभग 3000 जो है वो छोटे बाँध बनाए जाने का प्रावधान है दोस्तों। क्यों? और अच्छा, इसमें से इनको क्यों लाभ मिलेगा? क्योंकि नर्मदा नदी इन तीन राज्यों में ही बहती है। मध्य प्रदेश से तो इसका उद्गम है, महाराष्ट्र में भी बहती है, गुजरात में जाकर इसका समापन हो जाता है खंबात की खाड़ी में। ठीक है, तो तीन नदियों को, तीन राज्यों को जो है नर्मदा घाटी परियोजना से जो है लाभ मिल रहा है। छत्तीसगढ़ को इसका लाभ नहीं मिलता है। और इसी के तहत 1984 में हम देखते हैं कि जो मध्य प्रदेश में जो बाँध है ना, उसकी आधारशिला रखी गई थी। इस परियोजना के तहत मध्य प्रदेश का जो सबसे बड़ा बाँध है वो इंदिरा सागर बाँध है, मध्य प्रदेश में जो स्थित है। अगर ओवरऑल नर्मदा नदी घाटी परियोजना का सबसे बड़ा बाँध बताएँगे तो वो गुजरात का सरदार सरोवर परियोजना है, सरदार सरोवर बाँध है। क्लियर है? जो मैं बता रहा हूँ उसको भी आप नोट करते चलिएगा दोस्तों, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, राज्य विधानसभा की सदस्यता के लिए न्यूनतम आयु क्या है? राज्य विधानसभा की सदस्यता हेतु न्यूनतम आयु 25 वर्ष, 18 वर्ष, 16 वर्ष या फिर 21 वर्ष? बिल्कुल सही दोस्तों, 25 वर्ष, न्यूनतम आयु 25 वर्ष होना चाहिए और भारत का नागरिक होना चाहिए दोस्तों। ये दो मूल रूप से जो दो योग्यताएँ होनी चाहिए विधानसभा सदस्य बनने के लिए। विधानसभा जो है ये राज्य का निचला सदन कहलाता है, राज्य का निचला सदन है, ठीक है। और यहाँ के जो सदस्य हैं वो प्रत्यक्ष निर्वाचन के द्वारा चुने जाते हैं। कैसे चुने जाते हैं? प्रत्यक्ष निर्वाचन के द्वारा ये चुने जाते हैं। अगर हम बात करें, अच्छा, हर राज्य में विधानसभा सीटें अलग-अलग हैं। मध्य प्रदेश में 230 हैं। मध्य प्रदेश में कितनी? 230 विधानसभा सीटें हैं। सबसे ज्यादा वो कहाँ पर है? वो वो उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक है, 403 दोस्तों, ठीक है। तो जितने भी राज्यों में विधानसभाएँ हैं, जितने भी राज्य हैं, सभी में विधानसभाएँ हैं। इन विधानसभाओं के सदस्य जो है वो प्रत्यक्ष रूप से जनता द्वारा चुने जाते हैं और उसके लिए आयु जो है वो न्यूनतम 25 वर्ष होनी चाहिए दोस्तों, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, मध्य प्रदेश के कौन से राज्यपाल लोकसभा के अध्यक्ष रह चुके हैं? मतलब मध्य प्रदेश के ऐसे राज्यपाल थे जो लोकसभा के अध्यक्ष भी रह चुके थे। आरपी गुप्ता, बलराम जाखड़, बीडी शर्मा या केसी रेड्डी। चलिए जल्दी से बताएँगे दोस्तों। बिल्कुल सही दोस्तों, प्रश्न का आंसर होगा बी, बलराम जाखड़। बलराम जाखड़ दोस्तों ये कांग्रेस के वरिष्ठ नेता रहे हैं, वरिष्ठ नेता रहे हैं दोस्तों। 1980 से 1980 से लेकर 1989 तक ये लोकसभा स्पीकर रहे हैं, ये लोकसभा अध्यक्ष रहे हैं, ठीक है। और बाद में फिर हम देखते हैं कि 2004 से लेकर 2009 तक ये मध्य प्रदेश के राज्यपाल रहे, मध्य प्रदेश के राज्यपाल रहे हैं। मध्य प्रदेश के प्रथम राज्यपाल अगर हम देखेंगे तो पट्टाभी सीतारमैया रहे हैं और अभी वर्तमान में जो है मंगू भाई जी पटेल जो है वो मध्य प्रदेश के राज्यपाल हैं। अभी लोकसभा अध्यक्ष कौन है वर्तमान में? वर्तमान में लोकसभा अध्यक्ष कौन है? श्री ओम बिरला। श्री ओम बिरला जो है मध्य, वो जो है लोकसभा के अध्यक्ष हैं दोस्तों। कैबिनेट स्तर का दर्जा प्राप्त ये पद होता है। इसका कार्य है लोकसभा की कार्यवाहियों का संविधान मुताबिक संचालन करना, ठीक है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण पद होता है। जो सत्तारूढ़ पार्टी होती है केंद्र में, उन्हीं में से एक वरिष्ठ सदस्य को इस पद पर जो है चयनित किया जाता है, ठीक है।
चलिए, मध्य प्रदेश के आदिवासियों में किन महिलाओं को गोधारिन कहा जाता है? है ना, आदिवासियों में किन महिलाओं को गोधारिन कहा जाता है? चिकित्सक या सफाई वाली या फिर ओझा या फिर गुदना कलाकार। क्वेश्चन नंबर सत्रह का आंसर देना बच्चा लोग आप सभी को। दोस्तों जो गुदना कलाकार होते हैं ना महिलाएं, उन्हें कहा जाता है गोधारिन कहा जाता है। आ, आपने अगर जनजातियों के बारे में पढ़ा होगा ना, अधिकांश जनजाति जो है वो गुदना प्रिय होती है, वो अपने शरीर में, अरे गुदना भाई आज हम इसको गुदना को क्या कहते हैं? टैटू। टैटू। और आप शायद आप में से कई लोगों ने बनवा के भी रखा होगा। जनजातियों में दोस्तों ये सबसे ज्यादा प्रचलित है, मैंने भी देखा हुआ है और जितना मैंने पढ़ा हुआ है, कई ऐसी जनजातियां हैं जिनमें गुदना प्रिय होती हैं और उनमें जो इनमें से जो महिलाएं होती, जो गुदना कलाकार महिलाएं होती हैं, उन्हें ही गोधारिन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? गुद, इन्हीं को गोधारिन कहा जाता है। आज इसी को हम टैटू कहते हैं। ये बीच में अभी ये दौर लगभग खत्म हो गया था, पिछले आठ दस सालों से आप देखेंगे तो फिर से ये टैटू के नाम से फिर से प्रचलित हो रहा है। लेकिन अगर हम देखेंगे तो प्राचीन काल में अगर हम देखेंगे आदिवासी जो हमारी आदिम सभ्यता के धरोहर को आज भी संजोए रखे हुए हैं, ये उनमें सबसे ज्यादा प्रचलित है कौन? टैटू या गुदना। तो गुदना कलाकारों को गोधारिन कहा जाता है आदिवासी समुदायों में। इनमें से मध्य प्रदेश की कौन सी विशेष पिछड़ी जनजाति है? है ना, मध्य प्रदेश की कौन सी विशेष पिछड़ी जनजाति है? मतलब जनजातियां तो पिछड़ी होती ही होती हैं, लेकिन उनमें से भी कई ऐसी होती हैं जो बहुत ज्यादा ही पिछड़ी होती हैं। सरकार द्वारा इन्हें विशेष पिछड़ी जनजाति घोषित किया जाता है। तो बताइए कौन सी है? सहरिया, धनवार, अगरिया या फिर कोल? बताइए दोस्तों। बिल्कुल सही, क्वेश्चन नंबर अठारह का आंसर है सहरिया। सहरिया मध्य प्रदेश अगर हम देखेंगे, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक सर्वाधिक जनजातियां पाई जाती हैं। मतलब अगर नंबर ऑफ ट्राइबल देखेंगे, जनजातियों की संख्या के हिसाब से देखेंगे तो भी मध्य प्रदेश सबसे आगे है और जनजातियों के प्रकार में भी मध्य प्रदेश सबसे अधिक है। टोटल जो अनुसूचित अधिसूचित जनजातियां मध्य प्रदेश में वो छियालीस हैं, लेकिन वर्तमान में लगभग तैंतालीस प्रकार की जनजातियां पाई जाती हैं। दो हज़ार ग्यारह के हिसाब से देखेंगे तो लगभग एक करोड़ तिरपन लाख के आसपास मध्य प्रदेश में जनसंख्या जनजातियों की है। तो इसमें से जो सहरिया है, सहरिया के अलावा जो तीन जनजातियां ऐसी हैं जिन्हें विशेष पिछड़ी जनजाति घोषित किया गया, मतलब टोटल तीन सहरिया को मिलाकर विशेष पिछड़ी। तो एक तो हो गया आपका सहरिया, ये कहां पाई जाती है?
ग्वालियर संभाग में। दूसरा है भारिया। भारिया कहां पर? छिंदवाड़ा में पाई जाती है, छिंदवाड़ा और कुछ हिस्सा जबलपुर में भी है। और फिर सहरिया है, भारिया है, और फिर है बैगा। बैगा ये डिंडोरी और मंडला में पाई जाती है। डिंडोरी और मंडला में ये जनजाति पाई जाती है। इन्हें विशेष पिछड़ी जनजाति कहा गया है, जबकि भील मध्य प्रदेश में सबसे बड़ी जनजाति है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, भीलों का मोहल्ला क्या कहलाता है? है ना, जो भील समुदाय है, मैंने अभी आपको बताया था कहां पर पाए जाते हैं भील, मध्य प्रदेश के पश्चिमी हिस्से में, जो झाबुआ है, अलीराजपुर है, है ना, धार है, बड़वानी है, ये पूरा भील समुदाय का ही क्षेत्र है। तो इनका जो, मैंने आपको बताया था कि इनका कल्चर अलग-अलग दिखता है, इनका रहन सहन, खाना पीना, पहनना ओढ़ना, रीति रिवाज, धर्म, नृत्य, हर चीज में आपको भिन्नता दिखाई देगी। तो इनका जो मोहल्ला है वो क्या कहलाता है? माल्या, आल्या, फाल्या या फिर भिल्ल। तो बिल्कुल सही दोस्तों, इनका जो मोहल्ला है वो फाल्या कहलाता है, फाल्या कहलाता है दोस्तों। जबकि इनके जो घर हैं उन्हें क्या कहा जाता है? कू कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कू कहा जाता है। और इनके जो गांव हैं, इनके जो गांव हैं उन्हें क्या कहा जाता है? पाल कहा जाता है दोस्तों। भील जो है ये सबसे बड़ी जनजाति है मध्य प्रदेश की, सबसे बड़ी जनजाति संख्या के दृष्टिकोण से अगर हम बात करेंगे, ठीक है। और इन्हीं का सबसे प्रसिद्ध है भगोरिया नृत्य। भगोरिया नृत्य ये इन्हीं जनजातियों में ही प्रचलित है। किनमें? भील समुदाय में दोस्तों। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट, हलबा जनजाति का मुख्य निवास जिला है। वर्तमान में कौन सा हलवा जनजाति का मुख्य निवास है? हलबा जनजाति रीवा, सीधी, बालाघाट, जबलपुर। चलिए जल्दी से बताएंगे बच्चा लोग। बिल्कुल सही दोस्तों, ये बालाघाट में, कहां पर? बालाघाट और कुछ मात्रा में छिंदवाड़ा में भी हलबा जनजाति पाई जाती है। अगर प्राचीन काल में हम बात करेंगे, मतलब इनका जो मूल स्थान है, अगर पहले बात सुन लीजिएगा, इनका जो मूल स्थान है वो कौन सा है? आप देखेंगे जो बस्तर वाला जो क्षेत्र है, ठीक है, दक्षिणी रायपुर वाला जो क्षेत्र है, ठीक है, आ, महानदी, महानदी घाटी वाला जो क्षेत्र है ना, वो इनका निवास स्थान है, मूल निवास है, ठीक है। लेकिन ग्यारहवीं से लेकर अठारहवीं सदी के मध्य, अठारहवीं सदी के मध्य ये कहां आ गए? ये बालाघाट में आकर बसे।
ये छिंदवाड़ा में भी पाए गए हैं, ठीक है। लेकिन वर्तमान में मूल रूप से कहां पे दिखाई देते हैं? बालाघाट में ये जनजाति का घनत्व तो सबसे ज्यादा दिखाई देता है। ये ध्यान रखेंगे, मूल रूप से इन क्षेत्रों में ये पाए जाते थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वन, निम्न में से किसे सामाजिक कार्य के क्षेत्र में मरणोपरांत पद्मश्री अवार्ड जो है 2020 से सम्मानित किया गया है, जिन्हें भोपाल गैस त्रासदी के पीड़ितों की आवाज के रूप में जाना जाता था? मतलब कुल मिला के यह वो कौन से शख्स हैं जिन्होंने भोपाल गैस त्रासदी के पीड़ितों के लिए आवाज उठाई थी और मरणोपरांत पद्मश्री अवार्ड 2020 इन्हें मिला है? विमल कुमार जैन, अब्दुल जब्बार, सत्यनारायण मुंदियूर या फिर एम के कुंजोल। बहुत अच्छा प्रश्न है दोस्तों, जल्दी से बताएंगे। दोस्तों इस प्रश्न का आंसर है अब्दुल जब्बार। अब्दुल जब्बार दोस्तों, इन्हें जो है पद्मश्री अवार्ड 2020 में मिला है मरणोपरांत। पहले तो मैं आपको बता दूं इनका निधन कब हुआ है, 2019 में इनका, अ, 2019 में इनका निधन हो गया था दोस्तों। और जो भोपाल गैस त्रासदी हुई थी, ठीक है, भोपाल गैस त्रासदी कब हुई थी? ये 1984 में हुई थी, है ना, 1984 में हुई थी। और इन घटना से जो पीड़ित लोग रहे हैं, खासकर जो महिलाएं और बच्चे हैं, उनके अधिकारों के लिए इन्होंने लगभग 30 साल तक लड़ाई लड़ी थी। और इसके लिए इन्होंने एक संगठन भी बनाया था, इन्होंने भोपाल गैस पीड़ित महिला संगठन, ये एनजीओ भी इन्होंने बनाया, संगठन भी बनाया था। उस संगठन के माध्यम से 30 साल तक लंबी लड़ाई लड़ी थी इस घटना से पीड़ित महिलाओं और बच्चों को न्याय दिलाने के लिए, उनके अधिकार दिलाने के लिए दोस्तों। तो इतने महान कार्य के लिए अब्दुल जब्बार जी को 2020 में भारत सरकार द्वारा पद्मश्री अवार्ड दिया गया है। तो देखिए मैंने आपको बताया ना, का, अब फिर तो मरणोपरांत आता है, काम की प्रशंसा होती है दोस्तों, व्यक्ति इंपॉर्टेंट नहीं है। आप काम करके निकल गए, लेकिन आपकी काम की गूंज भी आपके बाद भी इस सृष्टि में, इस दुनिया में दिखाई दे रही है, ये उसका प्रमाण है। और काम की प्रशंसा होनी चाहिए, हर हाल में उसका सम्मान होना चाहिए, ये उसका प्रतीक है दोस्तों, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, नेमनाथ जैन को सोया मैन ऑफ इंडिया के रूप में सम्मानित किया गया। सोया मैन ऑफ इंडिया के रूप में सम्मानित किया गया। उन्हें निम्न में से किस श्रेणी में पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया था? कला, सामाजिक कार्य, व्यापार और उद्योग और साहित्य और शिक्षा। बताइएगा दोस्तों जल्दी से। बिल्कुल सही है, व्यापार उद्योग के क्षेत्र में जो है नेमिनाथ जैन को जो है पद्मश्री अवार्ड दिया गया था। इन्हें सोया मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? सोया मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। ये इंदौर से रहे हैं। ये कहां से रहे? पहली बात तो आपको बता दूं, ये इंदौर के रहे हैं, हैं मतलब हैं।
इन्हें ही ये अवार्ड दिया गया था, soya man of India. Indore में यहाँ पर आपने देखा किसानों को सोयाबीन उत्पादन में प्रोत्साहित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, इसलिए सोया मैन ऑफ इंडिया इन्हें कहा जाता है। इनकी एक ऑटोबायोग्राफी भी रही है, एग्जैक्ट मुझे नाम याद नहीं आ रहा है, वो कि 2016 में अमेजॉन पर बेस्ट सेलर बुक साबित हुई थी, वो किताब इन्होंने ही लिखी थी, नेमिनाथ जैन ने। अमेजॉन में best seller award, best seller book रही है दोस्तों, ठीक है। तो इस कैटेगरी व्यापार और उद्योग की कैटेगरी में ही इन्हें पद्मश्री अवार्ड दिया गया था। क्लियर है बच्चा, समझ में आ रहा है सभी को? सभी को समझ में आ रहा है ना? वेरी गुड, चलिए बहुत बढ़िया। आगे नेक्स्ट है, 2021 में सार्वजनिक मामलों में उनके योगदान के लिए मध्य प्रदेश के निम्न में से किस व्यक्ति को पद्म भूषण पुरस्कार के लिए नामित किया गया? मनकूराम, मतलब इनको पुरस्कार दिया ही गया था, ठीक है। मनकूराम सोढ़ी, यमुना प्रसाद शास्त्री, दलपत सिंह परस्ते या फिर सुमित्रा महाजन। ट्वेंटी थर्ड, बहुत सही दोस्तों, बहुत बढ़िया, सुमित्रा महाजन जी। सुमित्रा महाजन जी ये इंदौर, मध्य प्रदेश के इंदौर से सांसद रही हैं, ये सांसद रही हैं, सांसद रही कितनी बार? एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार नहीं, चार बार नहीं, पाँच बार नहीं दोस्तों, आठ बार ये सांसद रही हैं। भारत में अपने आप में ये रिकॉर्ड है, एक ही क्षेत्र से, एक ही सीट से लगातार आठ बार महिला सांसद रही हैं सुमित्रा महाजन दोस्तों। और ये, और ये लोकसभा, लोकसभा की पूर्व अध्यक्ष भी हैं, है ना। मतलब अभी जो लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला जी हैं, इससे पहले लोकसभा अध्यक्ष कौन रही हैं? सुमित्रा महाजन जी इंदौर से। लगातार आठ बार ये सांसद चुनी गई हैं दोस्तों। ये अपने आप में एक बड़ा रिकॉर्ड है। महिला सांसद, सर्वाधिक महिला, सर्वाधिक बार महिला सांसद के रूप में चुने जाने का इनका अपना ही रिकॉर्ड है दोस्तों। और ये अपने प्रशंसकों के बीच में ताई के नाम से प्रसिद्ध हैं, ताई के नाम से लोग जानते हैं। अच्छा, एक बात और बता दूँ, ये तो इनका राजनीतिक चेहरा आपको बता दिया, ये एक समाज सेवी भी है और अच्छी साहित्यकार भी हैं, इन्होंने कई किताबें भी लिखी हुई हैं। तो सुमित्रा महाजन जी जो है उन्हें ही जो है इसके लिए अवार्ड के लिए नामित किया गया था, ठीक है। चलिए, मध्य प्रदेश के किस स्थान पर स्टेट फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरीज का मुख्यालय स्थित है? होशंगाबाद, सागर, रीवा या फिर रतलाम?
बिल्कुल सही दोस्तों, सागर में है, सभी को यह पता होगा। स्टेट फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरीज ये मध्य प्रदेश की पहली लेबोरेटरीज है और दूसरी जो है वो भोपाल में स्थापित की जा रही है। ये प्रदेश की प्रथम है, है ना, ये ध्यान रखना, ये प्रथम है। और जो द्वितीय है, द्वितीय जो है वो वो भोपाल में है ना, वो स्थापित की जा रही है दूसरी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश के किस जिले में जनजातीय स्वास्थ्य के लिए समर्पित Indian Council of Medical Research की क्षेत्रीय शाखा आरएमआरसी स्थित है? मंडला, डिंडोरी, झाबुआ या फिर जबलपुर? बताइए दोस्तों। नहीं दोस्तों, इस प्रश्न का आंसर है जबलपुर में। जबलपुर में जो सुभाष चंद्र नेताजी सुभाष चंद्र मेडिकल कॉलेज है, उसी मेडिकल कॉलेज के प्रोमाइसिस में ही जो है ये संस्था आरएमआरसी स्थित है। इसकी स्थापना 1984 में की गई थी। इसकी स्थापना 1984 में की गई थी। दोस्तों ये विश्व स्वास्थ्य संगठन जो है ना, विश्व स्वास्थ्य संगठन के सहयोगी के रूप में कार्य करता है, सहयोगी के रूप में ये कार्य करता है दोस्तों ये संगठन जो है। और यहां पर कई ऐसी जटिल बीमारियों पर अनुसंधान प्रोजेक्ट चलाए जाते हैं, जैसे फाइलेरिया है, ठीक है, पीलिया है, ऐसी बहुत सारी जन, जनजाति। अच्छा, ये जो बीमारियां हैं ये जनजातियों में सबसे ज्यादा दिखाई देती हैं और इसलिए यहां पर इन पर रिसर्च प्रोजेक्ट चलाए जाते हैं। ये वो संस्था है जो कि जबलपुर में है दोस्तों, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, कल फिर आपसे मुलाकात करेंगे। ये थी आज की हमारी शानदार क्लास और इनमें बहुत सारे महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपको मिले होंगे, आप अपनी कॉपी में नोट करते चलिएगा, लिखते चलेंगे। कल फिर आपसे मुलाकात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।